ओम शांति। ओम शांति। ओम शांति। सभी को एक शिव बाबा के भरोसे और उससे बल लेते हुए इस महामारी के काल को सहज भाव से निर्भीकता पूर्वक पार करना है। हमारे साथ ईश्वरीय बल है। बाबा ने बहुत पावरफुल बात कही, तुम्हारे नस नस में ईश्वरीय ताकत है। अगर हम इस रियलाइजेशन में रहेंगे, यानी शरीर में भी हमारे ईश्वरीय ताकत है, तो ये कोई भी वायरस हमको इफेक्ट नहीं कर पाएगा। रोज एक अभ्यास किया करेंगे हम बाबा के भरोसे जीने वाले, उस पर संपूर्ण विश्वास रखने वाले। भरोसा तभी होता है जब हम किसी को जानते हैं और किसी पर पूरा विश्वास होता है तो उसके भरोसे से हम जीते हैं। तो शिव बाबा तो हमारा है और वो निरंतर हमें बल देता है, हमारी केयर भी करता है। बाकी कोई ऐसा ना सोचे इसका अर्थ कि किसी की मृत्यु नहीं होगी। देखिए, मृत्यु पर किसी का अधिकार नहीं होता है। जिस कारण से, जिस समय पर, जिस घड़ी किसी की मृत्यु होनी है, किसी व्यक्ति के द्वारा होनी है, तो वो कोई विशेष कारण, जैसे कोरोना है, किसी का एक्सीडेंट से, किसी का कैंसर से, किसी का बैठे बैठे ही, तो वो होनी ही है। इसलिए ब्राह्मण जिनके पास ज्ञान है वो मृत्यु को केवल देह छोड़ने का ही नाम दें, वस्तु उतारने का नाम दें। आत्मा एक देह छोड़कर दूसरा लेगी और ये क्रम सदा ही चलता है, युगों से चलता आया है। मनुष्य का मोह रहता है बहुत, इसलिए मृत्यु से कष्ट देती है। लेकिन अब निर्मोही तो बनना ही होगा। मोह की ही सबसे बड़ी परीक्षा अब रोज रोज हो रही है और होनी है। इसलिए एक बहुत अच्छा अभ्यास करेंगे। सर्वशक्तिवान की किरणें मुझ पर आ रही हैं और ये किरणें मेरे चारों ओर पावरफुल ओरा बना रही हैं, आभा मंडल बना रही हैं। अपने को कुछ देर इस आभा मंडल के बीच में बैठा दें और संकल्प करें, ये आभा मंडल बहुत ही पावरफुल है।
इसको कोई भी भेद नहीं सकता है। तो अगर हम इस तरह बहुत पावरफुल रहेंगे तो हम सदा सुरक्षित रहेंगे। भगवान हमारा साथी है, ये गीत गाते रहें। भगवान हमारा साथी है, ईश्वर अपने साथ है, डरने की क्या बात है। तो हमारा मनोबल बढ़ा चढ़ा रहे, उसके साथ का हमें एहसास होता रहे, उसका बल हमें मिलता रहे। देखिए, बल तो वो देता है, पर रिसीव तो उसे हमें करना होता है। हम ईश्वरीय बल को ग्रहण करना सीख लें। जितना जितना हम सोल कॉन्शियस होंगे तो परमात्मा शक्तियाँ हम रिसीव करते जाएँगे, ग्रहण करते जाएँगे। इसलिए सोल कॉन्शियस होके रहना बहुत ही आवश्यक है। इससे देह का भान भी छूटता जाएगा और अगर कभी भी देह छूटता है तो आत्मा निश्चिंत होकर बाबा के पास जाएगी। तो बाबा के भरोसे निश्चिंत जीवन जीना सीखें, बेफिक्र जीवन जीना सीखें, बहुत बड़ी चीज़ है। अगर भगवान के बच्चे ही फिक्र करेंगे, चिंताओं में जिएंगे, जिनके पास संपूर्ण ज्ञान है वही यदि निर्भीक नहीं रहेंगे तो संसार को हम निर्भयता का दान कैसे देंगे। हमारी बेफिक्र बादशाह की स्थिति अनेकों को फिक्रों से मुक्त करेगी, क्योंकि हम आधार हैं। तो हम बहुत अच्छा बाबा के साथ को अनुभव करते हुए, उसमें विश्वास करते हुए, उसके बल को ग्रहण करते हुए जीते रहें और जितना जितना उसकी शक्तियां हम प्राप्त करते रहेंगे, ये शक्तियां चारों ओर फैलती रहेंगी, हमारे चारों ओर का वायुमंडल पावरफुल बनता रहेगा। इन शक्तियों में भी इफेक्ट है इस वायरस को नष्ट कर देने का। तो आइए हम सभी भगवान के बच्चे उसके बल पर, उसके भरोसे पर निर्भीक होकर इस आपदा विपदा के समय विचरण करें और सबको बल दें।
तो आप सबको बहुत बहुत थैंक्स. ओम शांति।